हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं कि बहुत ही अच्छे से होंगे। तो फ्रेंड्स, आपके सामने है मिर्च के दो पौधे। तो फ्रेंड्स, ये वाली देखिए, इसमें सफ़ेद कलर की मिर्च आती है। तो फ्रेंड्स, नर्सरी से लाए काफ़ी दिन हो गए, तो मैंने कहा कि चलिए आज इसे लगा ही देते हैं। और वैसे भी इस समय जो है बहुत ही अच्छी अच्छी वैरायटी की मिर्च जो है नर्सरी में मिल जाएगी। ये देखिए, इनमें बड़े बड़े गोल तड़का मिर्च के फल लगते थे, लेकिन चुईया खा के ख़राब कर दी, फिर भी एक कली लगी हुई है, ये देखिए। तो फ्रेंड्स, इसे गमले में लगाना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि इनकी ग्रोथ कुछ रुक सी गई है। तो फ्रेंड्स, इसे गमले में अगर हम लगा देते हैं ना तो इनकी ग्रोथ बहुत ही अच्छी होगी। ये देखिए, जो एक गमला है, मैंने अपने हाथों से सीमेंट से बनाया है। तो फ्रेंड्स, ये काफ़ी साल हो गए इसे बनाए। तो इसमें मिट्टी पहले से भरी हुई है, मिट्टी मिट्टी भी है और इसमें खाद भी मिला हुआ है। तो फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी खासी नमी भी है। तो इसी में हम दोनों पौधों को लगाएंगे क्योंकि ये जो हमारा गमला है काफ़ी बड़ा है। तो फ्रेंड्स, इसी में दोनों पौधों को लगाऊंगी। फिर उसके बाद जो है, जब मिर्च लग जाते हैं ढेर सारे, तो फिर उसके बाद फिर से मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। वैसे बहुत ही खूबसूरत मिर्च के कलर आते हैं, आपसे बता दें, और बहुत ही अच्छे लगते हैं देखने में, काफ़ी तीखी भी है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से जो है सबसे पहले मिट्टी की गुड़ाई हम कर लेते हैं अच्छी तरह से, क्योंकि गड्ढा बनाना है। गड्ढा बनाकर ही जो है हम मिर्च के दोनों पौधों को लगाएंगे। ये देखिए, इस तरह से बहुत अच्छी तरह से अंदर तक जो हम इनकी गुड़ाई कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, हम इसे किसी भी मिट्टी में लगा सकते हैं, लेकिन फ्रेंड्स उसमें ऑर्गेनिक खाद जैसे कि गोबर की पुरानी सड़ी हुई खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट या पत्तियों की खाद, कुछ भी हो, ऑर्गेनिक खाद होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, हम इन्हें अच्छी तरह से मिला लेंगे, एक हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा सैंड, एक हिस्सा ऑर्गेनिक खाद। तो फ्रेंड्स, अब देखिए जो है हम इसे पॉली बैग से निकालते हैं और बहुत ही आराम से निकालेंगे। ये देखिए, इस तरह से करके हम इन्हें निकाल देते हैं। मिट्टी भी बहुत ही सख्त हो चुकी थी, ये देखिए। तो फ्रेंड्स, मिट्टी को हटा देंगे थोड़ा सा, फिर उसके बाद गड्ढा बना के इसे लगाएंगे। देख लेते हैं, अभी थोड़ा सा और गड्ढा बनाना पड़ेगा। इस तरह से गड्ढा बना देते हैं। अब इन्हें लगा देते हैं और इसमें मैं दोनों पौधों को लगाऊंगी। ये देखिए, इसे लगा दिया और इस साइड जो है दूसरी मिर्च को हम लगाएंगे। तो इधर भी गड्ढा बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इसे लगाना बहुत ही आसान है। अगर आपका भी मन करता है तो नर्सरी में बीस तीस रुपए में ये मिल जाएंगे। लाइए, किसी भी टूटे फूटे कंटेनर में आप लगा सकते हैं मिट्टी को भरकर, बहुत ही आराम से लग जाएंगे। तो फ्रेंड्स, अब हम तड़का मिर्च को भी लगा देते हैं।
और इसमें जो है नमी बराबर बनी रहेगी तो इनकी ग्रोथ भी बहुत ही अच्छी होगी। पॉली बैग में जो है कभी कभी पानी देना भूल जाते हैं तो मिट्टी बहुत ही ज़्यादा सूख जाती है तो इनकी ग्रोथ होने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। देखिए जो हमने पूरी मिट्टी को निकाल कर इस गड्ढे में इन्हें जो है लगा दिया और नई मिट्टी इसमें डाल दी और फिर उसके बाद जो है अब हम इनमें पानी देंगे। तो फ्रेंड्स शाम हो गई है और अक्सर जो हम शाम के टाइम ही पेड़ पौधे लगाते हैं और नर्सरी से जो भी पौधे लाते हैं तो एक महीने या पंद्रह दिन बाद ही लगाते हैं और सभी पौधों के बीच में जो है नर्सरी से लाया हुआ प्लांट मैं रख देती हूँ ताकि जो है अच्छी तरह से उनमें घुल मिल जाए। ये देखिए हमने पानी भी दे दिया। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमने सफ़ेद मिर्च और तड़की मिर्च को लगा दी और बहुत ही आसान आसान होता है इन्हें लगाना। तो फ्रेंड्स हमारी वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और समय समय से हम इन्हें पानी, धूप और खाद देते रहेंगे ताकि जो है इनकी ग्रोथ अच्छी हो। और जब ये इन, जब इनमें जो है फल आते हैं मिर्च के, तब मैं आपको दिखाऊंगी। तो फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।